Hello everyone, welcome back to my channel Archana's blue house blog. कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। आज मैं आप लोगों को लेकर के चलती हूँ हरिद्वार। लॉकडाउन के ठीक एक सप्ताह पहले मैं हरिद्वार यात्रा करके आई हुई थी। उस समय कुंभ चल रहा था और मेरा क्या एक्सपीरियंस रहा उस टाइम का मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी और हरिद्वार की हिस्ट्री के बारे में कुछ बातें करते हैं। हरिद्वार उत्तराखंड के हरिद्वार ज़िले का एक पवित्र नगर तथा हिंदुओं का प्रमुख तीर्थ स्थल है। यह नगर निगम बोर्ड में नियंत्रित है। यह बहुत प्राचीन नगरी है। हरिद्वार हिंदुओं के सात पवित्र स्थलों में से एक है। क्या आप जानते हैं, इकतीस मीटर की ऊंचाई पर स्थित गंगोत्री से दो सौ तिरपन किलोमीटर की यात्रा तय करके गंगा नदी हरिद्वार के मैदानी क्षेत्र में प्रवेश करती है। इसलिए हरिद्वार को गंगा द्वार के नाम से भी जाना जाता है, जिसका अर्थ है वह स्थान जहाँ पर गंगा जी मैदानों में प्रवेश करती है। हरिद्वार का अर्थ है हरि, हरि मतलब ईश्वर, ईश्वर का द्वार। हिंदू धार्मिक कथाओं के अनुसार हरिद्वार वह स्थान है जहाँ अमृत की कुछ बूंदें भूल से घड़े से गिर गई थी, जब धन्वंतरी उस घड़े को समुद्र मंथन के बाद ले जा रहे थे। मान्यता है कि चार स्थानों पर अमृत की बूंदें गिरी थी। वे स्थान हैं उज्जैन, हरिद्वार, नासिक और प्रयाग। इन चारों स्थानों पर बारी बारी से हर बारहवें वर्ष में महाकुंभ का आयोजन होता है। मान्यताओं के अनुसार हरिद्वार का वह स्थान जहां पर अमृत की बूंदें गिरी थी उसे हर की पौड़ी के नाम से पुकारा जाता है, जिसे ब्रह्मकुंड माना जाता है। हर की पौड़ी हरिद्वार का सबसे पवित्र घाट माना जाता है और पूरे भारत से भक्तों और तीर्थयात्रियों के जत्थे त्योहारों या पवित्र दिवसों के अवसर पर स्नान करने के लिए यहाँ आते हैं। इन्हीं मान्यताओं को मानते हुए मैं भी कुंभ के टाइम में हरिद्वार में गंगा स्नान करने के लिए निकल पड़ी थी, जबकि मुझे मालूम था कि शायद हो सकता है कि लॉकडाउन लग जाए, बट मैं बच गई और जब तक मेरा तीर्थ यात्रा पूरा नहीं हुआ लॉकडाउन नहीं लगा था। और जब मैं इस घाट पे पहुंची तो मुझे अद्भुत सा अनुभव हुआ जिसको मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकती हूँ। कभी आपको मौका मिले तो ज़रूर जाइए, बहुत ही खूबसूरत सा घाट है। और ये नज़ारे जो आप देख रहे हैं, जो दुकानें स्टॉल वगैरह लगी हुई है, गंगा घाट के किनारे ही लगे हुए रहते हैं। जो तीर्थयात्री वहाँ आते हैं तो मान लीजिए आपको अगर वहाँ कुछ प्रसाद लेना है या घर ले जाने के लिए कुछ माला वगैरह चाहिए या फिर आपको जल लेना है तो यहाँ पर जल लेने के लिए केन वगैरह भी मिल जाते हैं, प्रसाद वगैरह भी मिल जाते हैं, कोई असुविधा नहीं होती है। हरिद्वार आने के लिए सरकारी बसें और ट्रेन भी चलती है। आप अपनी सुविधा के हिसाब से जो आपको अच्छा लगे आप उससे आराम से आ सकते हैं। पाँच घंटे में आराम से आप हरिद्वार पहुंच जाएंगे। मैं मॉर्निंग में चली थी और दोपहर के डेढ़ दो बजे मैं वहाँ पहुँच गई और थोड़ा बहुत घूमने के बाद, रेस्ट करने के बाद मैं फिर वहाँ से निकली घाट के लिए, गंगा स्नान करने के लिए। और ये गंगा स्नान करने के लिए मैं घाट पे आ चुकी थी यहाँ पर। और एक बहुत अच्छी बात है कि महिलाओं के लिए अलग घाट बना हुआ है। अगर आपको असुविधा होती है कि मुझे लोगों के बीच में नहीं स्नान करना है महिलाओं को, तो जस्ट इसके बगल में महिलाओं के लिए अलग घाट बना हुआ है, अंदर जा कर के आप स्नान कर सकते हैं। मैं भी उधर महिला घाट में ही जा कर के स्नान की, बट बाहर निकल करके मैं थोड़े बहुत वीडियो आप लोगों के लिए शूट की। घाट पर कपड़े बदलने के लिए भी अलग अलग रूम बने हुए छोटे छोटे से तंबूनुमा रूम बने हुए हैं और साफ़ सफ़ाई का भी भरपूर ख्याल रखा गया था। जरा सी भी गंदगी मुझे नहीं दिखी। बार बार सफ़ाई कर्मी वहाँ सफ़ाई कर रहे थे गंगा स्नान करने के बाद। और मैं मुझे क्योंकि चंडी देवी और मनसा देवी भी जाना था तो मैं वहाँ से निकल पड़ी थी। थोड़े बहुत फ़ोटोशूट वगैरह मैं करवाई और उसके बाद चंडी देवी और मनसा देवी के लिए निकल पड़ी।
जब भी आप हरिद्वार गंगा स्नान के लिए आए तो मनसा देवी और चंडी देवी के दर्शन ज़रूर करें, क्योंकि वहाँ भी बहुत सारी पौराणिक मान्यताएँ जुड़ी हुई है उस मंदिर से भी। तो बहुत बार मैं सुनी थी, तो इसलिए मुझे लगा कि नहीं, दर्शन तो करना ही चाहिए जा कर के। और यहीं से पहाड़ी की चोटी पर है मनसा देवी और चंडी देवी, जिसके लिए आपको अपनी पर्सनल गाड़ी की कोई ज़रूरत नहीं है। बग्गी, ट्रॉली जिसे उड़न खटोला कहते हैं ना, वो भी उधर जाती है। ये ब्लॉग काफ़ी लंबी हो जाएगी, इसलिए मैं इस ब्लॉग में आप लोगों को चंडी देवी और मनसा देवी के बारे में नहीं बता रही हूँ। अगले वीडियो में मैं आप लोगों को मनसा देवी और चंडी देवी के दर्शन करवाऊंगी और वहाँ से जुड़ी हुई जो पौराणिक मान्यताएं हैं उसके बारे में भी बताऊंगी। इसी के साथ आज के इस ब्लॉग को मैं यहीं ख़त्म करती हूँ। आशा करती हूँ मेरा ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। Bye bye, take care, love you all guys.